हेलो फ्रेंग, स्वागत है आपका रोजकार समचार डेली के यूट्यूब चैनल में आज इस वीडियो में मैं आपके लिए SAC की बहुत बड़ी अपडेट लेकर आ चुकी हूँ जी हाँ दोस्तो, SAC ने सिलेक्शन पोस्ट का जो है वो नोटिफिकेशन जारी कर दिया है यदि आपने भी दस्वी, बार्वी यां ग्रैजुएशन कर रखी है और आप पूरे भारत में कहीं से भी इस वकेंसी के लिए अपलाय कर सकते हैं इससे पहले कि हम आगे बढ़े, पूरे भारत में सभी सरकानी नौकलियां देखने के लिए आप हमारी वेबसाइट रोजकारहब.com को भी जरूर चेक कीजिए देखिए दोस्तों मैं आपको बता दू है जो SAC की वकेंसे आ रही है अगर हम टोटल नंबर और वकेंसे पर नज़र डाले तो यहां टोटल 2065 वकेंसे आ चुकी है और अब मैं आपको यहां पर वकेंसी डीटेल्स के बारे में बताती हूँ देखिए हमारे काफी जादा यूजर्स के जो है वो डाउट रहते हैं कि मैंने प्लस टू कर रखी और मेरे लिए SAC सेलेक्शन पोस्त में कौन सी वकेंसे है यहां मैंने 10th कर रखी है तो उसकी अकौर्डिंग जो है मैंने इस बार क्वालिफिकेशन के अकौर्डिंग जो है वकेंसे यहां पर लिख लिए हैं तो आप देख सकते हैं जैसे जिन कैंडिटेट्स ने हाइर सिकेंडरी कर रखी है सबसे पहले हम उनकी बात करते हैं तो ये तु है हाईर सिकंडरी पास पास कैंडिडेट्स के लिए और देखें दोस्तों मैं आपको बता दू कि यह जो वकेंस आ चुके हैं यह ओल इंडिया के अलग लग डिपार्टमेंट्स में जो है बढ़ती होने जा रही है अभी आगे मैं आपको ग्रैजुएशन और टेंथ पास कैंडिडेट्स के लिए ब कर सकते हैं दोस्तों आगे बढ़ते हैं जल्दी से बात करते हैं कि graduation candidates जिनके बास degree है graduation की उनके लिए SAC में कौनसी वकेंसे आरही है देखे मैंने पूरा detail में जो है वो data collect कर लिया है graduate candidates जो है senior research assistant, technical officer senior scientific assistant assistant technical officer, junior chemist senior technical assistant senior preservation assistant, data processing assistant, research associate botanical assistant, देखे कितनी जादा graduate candidates के लिए वकेंसे जो हैं वो SAC में आही है laboratory assistant, personal assistant farm manager, girl cadet instructors, junior technical assistant, research assistant, statistical assistant, library and information assistant, scientific assistant assistant technical officer senior geological assistant, office superintendent, market intelligence inspector, educational assistant junior chemist, research associate instructor, investigator senior investigator, assistant manager come storekeeper, youth assistant, data processing assistant assistant programmer, senior geographer, junior technical assistant, assistant, occupational therapist, junior wireless officer eviction inspector, technical officer junior technical officer, jury insert, technician, section officer, accountant, legal assistant conservation assistant, archivist, handicraft promotion officer, technical superintendent, nursing officer statistician, girl cadet instructor, carpet training officer instructor, junior fishing gear technologist, executive, junior and senior executive post, SSC इस इस बार graduation candidates के लिए selection post में आ चुकी है दोस्तों आगे बढ़ते और बात करते हैं इस बात करते हैं इस बात करते हैं इस बात करते हैं सबसे वहले में आपको age limit के बार में बातातूं यहां पर qualification की मैंने आपको बता दिया यह जो SSC इस बार 2022 में vacancies लेकर है male और female candidates के लिए इसके लिए जो qualification है वो 10th, 12th और graduation demand की गई है और मैंने आपको शुरू में vacancy details में बता दिया है कि कौन सी candidates किन post के लिए अप्लाय कर सकते हैं आपको पूरे भारत में सभी टॉप सरकारी नौक्रियों की अप्डेट जो है वो तुरंत मिल जाएगी यह जो SSC selection post इस पर भरती की प्रक्रिया जो है वो computer-based examination रखी गई है अब मैं आपको एप्लिकेशन फी के बारे में बताती हूँ देखिए कैंडिडेट्स जो हैं उन्हें 100 रुपीज जो हैं वो एप्लिकेशन फी के रूप में जमा करने और विमेन कैंडिडेट्स SC, ST परसन विद डिसेबिलिटीज और एक्स सर्विसमें कैंडिडेट्स को कोई अप्लिकेशन फी का भुकतान नहीं करना है दोस्तों अब आपको कैसे अप्लाए करना है मैं आपको बता दू सिरफ और सिरफ ऑनलाइन बोड से और जो ऑनलाइन अप्लिकेशन समीशन का लिंक है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में रोजगारब.com का फर्स लिंक दे रखा है जल्दी से उस लिंक पे क्लिक कीजिए और उदर जाकर आप SAC के सिलेक्शन पोस्ट के लिए अपने आवेदन जमा कर सकते हैं अब बात करते हैं इंपोर्टन डेट्स की जल्दी से मैं आपको सारी इंपोर्टन डेट्स के बारे में बता दू देखिए जो डेट फर समीशन ऑफ ऑनलाइन अप्लिकेशन है वो बारा मही से तेरा जून दो हजार बाईस है और ध्यान दीजे आपको तेरा जून को अपने आवेदन जो है रात 11 बजे से पहले-पहले जमा करने है लास्ट डेट फर पेमेंने के डेट निट है वो औगस्ट दो हजार बाईस में होगा बट इसमें चेंच भी किया जा सकता है तो दोस्तो ये तु है SSE selection post जो vacances आ चुकी हैं पूरे भारत के male और female candidates के लिए उसकी पूरी information अगर आपके मन में कोई doubt रहे गया है तो आप मुझे जल्दी से comment करके पूच सकते हैं और दोस्तों पूरी भारत की सरकारी नौकरियां देखने के लिए आप हमारी website rojkharab.com को चेक करना बिलकुल मत भूले और जल्दी से हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लीचिए